दोस्तों मेरी आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच मैं गालवाद करांगा प्रोफेसर बल्विंदर कौर वनों कीती गई खुदकुशी दे मामले इस दे नाज जुड़ा होया कटना करम अते राजनेतिक विवाद अकाली दलते कांगरेस पार्टियां जो की प्रोफेसर बल्विंदर कौर दी मौत जड़ी होई है उनावलनों खुदकुशी कीती गई है एक अजेहा हैंड रिटन नोट एक वोइस नोट एक सूसाइड नोट जो की प्रोफेसर बल्विंदर कौर ने चड़ दिया एस सूसाइड नोट दे बिचे जिकर कीता गया अपनी आतम हत्याले जिन्वेवाद ठहराए गया पंजाब दे सिख्या मंतरी हरजोत बैस नोट सो राजनेतिक पार्टियां तरने दे चुकिया ने इस चीज़ी मांग लेके बाजिद हैगिया ने वो जथे बंदियां इना दे सहाइड प्रोफेसर आदियो जथे बंदी 1180 जा सहाइड प्रोफेसर जिना दी न्युक्तियां दा एपूरा दा पूरा रोडा है उस सारे मांग करते पहने कि सिख्या मंतरी हरजोत बैस नो इस खुदकुशी दे मा अधियापका नो उक्सान दे मामले दे बीच नामजद करके उना दे खिलाफ कारवाई कीती जाएं वकभख अदालतां दे मामले पहला आंदे रहेने उना दे बीच सूसाइड नोड दे बिच किसी भी व्यक्ति दा ना बत और, खुदकुशी ली उक्सान वाले अनसर दे र वाई क्यों नहीं किती है ये मांग भी है ये शिकायत भी है ये शिक्वावी है इस मामले देविच सब तो पहला समझन वाली गल एह है कि प्रोफेसर बलविंदर कौर दी खुदकुशी एक गलत चुक्या होया कदम है जिस मांसिक तना अवस्था डिप्रेशन स्टेट ऑफ मा बात के करांगे लेकिन प्रोफेसर बलविंदर कौर बलनो आतम हत्या या खुदकुशी दी पूरी दी पूरी जड़ी कारवाई या हरकत मैं कहांगा ये बिल्कुल गलत है किसी भी व्यक्ती नो अपनी जिंदगी देनाल खिलवार करनदा कोई हक नहीं खास करके उस वक्त ये किसी भी स्थिती दे बेचे लेकिन उस वक्ता बिलकुल नहीं जड़ों कि उस दे एक छोटा बच्चा होवे उस दा एक परिवार होवे जो कि उस दे निर्बर कर देने बेशक इस प्रोफेसर दी स्थिती तकरीबन ग्याना सो अठविंजा या पंजाब दे हजारा होर नौजवान हैगे ने जो कि जिना को रुजगार नहीं नौकरियां नहीं जो कि किसे ना किसी फ्रस्ट्रेशन तो गरस्त ने लेकिन इस दा मतलब ए नहीं कि सूसाइड कर ला जाए खुदकुशी कर ली जाए जिन्दगी तो हार मन ली जाए इस सब तो ना पक्खी जड़ा सुनेहा प्रोफेसर बलविंदर कौर ने देता है जो कि मैं बिलकुल गलत मान दा हाँ खुदकुशी करन तो पहला जिड़ा नोट लिखिया है प्रोफेसर बलविंदर कौर ने बहुती पावक कर देन वाला सेंटिमेंटल कर देन वाला एक बहुती इनोसेंस देना लिखिय होया, suicide note है, इस दे विच अपने खूंड दे निशान उनने इस suicide note होते छड़े, इस उमीद दे विच की बाद दे विच कोई संसाना रहा जाए, सरकारानों या हाकमानों कोई कोई संसाना हो जाए, कोई शक न हो जाए कि ये suicide note केस ने लिखिया, इस दे विच बहुत वेरवेस ही तो उनने अपनी मान सिक्स दे थी, दा वर्नन कीता है, इस तो अलावा education, सिख्या मंतरी बारे कई बार चर्चा कीती है, उनना दा जिकर कीता है, तो इस तरीके दे references, अपन बल्विंदर का और रोल मॉडल नहीं हो सकते, बहुत से मैं आज सोशल मीडिया दे होते साथे कई पत्रकार साथी ने, कई influencer ने, जो की पावुक होके लिख रहे ने कि प्रोफेसर बल्विंदर का और दी रहा होते, उनना दा भी तुरण नो जी कारदा है, एक बहुती लोकों नो अपना रोल मॉडल बनाना चांदेने, और बिलकुल गलत ने, उननो अपने मना दे विच्चों, दिमाग दे विच्चों, एचीजां कड़न दी लोड है, प्रोफेसर बल्विंदर का और जिंदगी दे विच्च बहुत चंगे प्रोफेसर रहे होंगे, बहुत इकजेहा उदारण, इकजेहा एकजेहा एकजेहा एकजेमपल सेट किता है, जिसनों कदे भी कोई भी फॉलोड ना करे, उनने थे बहुत ही मतपूरण गाल जड़ी समझन वाली ए है, कि इस सूसाइड नोट दे विच्च सिख्या मंत्रीदा ना लेके उनना नूं पिन पॉ किस मांसिक अबस्था दे विच एक कदम चुक्या गया, आपा उस दी मेरिट दे विच नहीं जामाँगे, लेकिन सानू एस ची दी गहराई दे विच जाना पहेगा, कि की जड़े इल्जाम उनना वो लो लाए गए, जिस भी मांसिक अबस्था दे विच ओए सोचनली मजब आपा पहला दा सूसाइड नोट नो एक्जामेन कार लिए कि जड़ा हर जोत बैंस पंजाब दा सक्ख्या मंत्री है, उसने किसी नीजी या व्यक्तिकत कपैसिटी दे विच प्रफेसर बलविंदर कॉर देनाल कोई किड या कोई रंजिश नहीं कड़ी, सूसाइड नोट द उते हरस्मेंट या फिर उसनों मानसिक तौरते परिशान करन दे संदरों दे विच लिख्या गया होवे, उस केस दे विच प्रायमा फिसाई एक फायर बढ़ दी है, लेकिन जड़ी जाच एजंसियां, इन्वेस्टिगेशन एजंसियां को एनिक डिस्क्रेशन है भी होनी भी चाहे दी है कि ओ इस चीजनों समझन कि सिख्या मंत्री यानि कि हरजोत बैंस ने जड़ा भी कदम चुक्या, उनने इनफाक भी कदम नहीं चुक्या, बलकि पंजाब अते हर्याना हाई कोट वलनों जड़े ओर्डर दे गए, उनना दी रोश्नी दे विच इना सहाइक प प्रोफेसरा दी, न्युक्ती दी, पूरी परकरिया नों रद करन वेले, मेरिट दे उते सुनाया गया, ओर्डर सी, ओ फैसले जो कि कोई भी मंत्री, कोई भी सरकार दा, नुमाइन दा, अपनी ऑफिशिल कपासिटी, अपने पबलिक ऑफिस दे विच बैठ के लेंदा है, उस नितिगत फैसले लेई, जे कोई भी व्यक्ति अपने अपनों हैरस्ट महसूस कारदा है, ते उस मंत्री या उस लीडर दा, उस नुमाइन दे दा, इसी अफसर दा ना लेके सूसाइड नोड दे विच आतम हत्याकार जन दा है, एस चीज़ ले लियाबिलिटी, हाला कि आई वोड भी जंपिंग दा गान, जीचानने कि इस मामले दी तफ्तीश होवे, कि कोई परस्टल हैरस्मेंड दा एंगल, हरजोद बैस ने ना जुड़दा सी, या नहीं जुड़दा सी, कि हरजोद बैस ने कदी व्यक्ति का ताउरत इस महिला नो ऐसी जलालत दे हेठां तो गुजारया होवे, जिस कारण की इस अधियापका नो खुदकुशी करन दी, लोड मैसूस होई, एक फैक्टर ने, जो कि अज़ेवी जांच दा विशाने, सो क्लीन चिट एजुकेशन मिनिस्टर नो ना दिती जावे, लेकिन सिर्फ क्योंकि ओ एजुकेशन मिनिस्टर कर लिया, ए अधार नहीं है कि तुसी सिख्या मंतरी नो, या किसे भी मंतरी नो, या किसे भी सरकारी नुमायन देनो, इस खुदकुशी लेए जिम्मेवाद ठहरा हो, तो जेडी सियासी पार्टियां आज एक सियासी बवाल खड़ा करके सड़कां दे उत्तरियां होई यान इस महिला दे इंसाफ दे लड़ाई-लड़नी तोरे ने, जेडी तिर्द अपने लीटना दे पोस्ट ना दा दखावा करके एक महिला दे इंसाफ दे लड़ाई-लड़ना चारी होवे, उस तिर्दे बारे तुसी की कहना चाहूंगे। एसी की कोई ना कुई जेहा काम कीता चाहे, फटाफट जेडे ध्यापक है गिने, उन्हानु नुटी पत्तर दिते जान, एक गलत न्युक्ती प्रक्रिया चुनी गई। चो एचीज़न सारी दी सारी यां बहुती क्लियर, ओन रेकॉर्ड है गिया ने, मामला जदों हाई को ना कुई जान दा है, हाई कोट ने न्युक्ती पूरी प्रक्रिया नुट पगा के मारेया, इट वस वेरी क्लियर, क्योंकि जदों में तुसी कोई न्युक्तियां कार दे हो, उस बक्त कुछ नियम, कुछ काईदे, कुछ कानून, कुछ अधारे जेहे होंदे ने, जीनाने न्युक्तियां नुए एक दारे दे बिच रहा के कारना होंदा है, उस सारी भी सारी हाँ, हादा कराउस कार्टियां गई है, चोना नुए सामने वेक दे होया, जिस अफरा तफरीद महौल दे बिच न्युक्तियां कीता गया ते, दो अलाग अग युनिवरस्टियां दसे जिननों न्यूक्तियां करन लेक किहा गया थे और ने अपने तरीकेदल न्यूक्तियां करने शुरू काती हैं। ति उस यार्ड स्टिक तो आपा वेखे ओ जड़ी सरकार जिसने गल्द तरीकेदल न्यूक्तियां किती हैं। जिननों सेट असाइड करता, कौश करता, उस तो बाद मामला लिटिगेशन दे विच है। किहा जानदा है कि कुछ हफ़ते पहला सरकार दे कुछ होर नुमाएं दे देना गालबात हुई। उन्होंने उन्हों परोसे दुआये हो सकते हैं। पॉसिबल है कि ननों क्या है गया होगी वैसी नहीं तो नों नों नुपती पत्तर दांगे, तोड़ा कोई ना कोई इलाज करदांगे, या कोई ना कोई समाधान तोड़ी प्राबलम दा करदांगे। तो इस किसम दे परोसे दुआन दे विच कोई जेही गालबात नहीं है जिसनों की तुसी कहो कि नहीं सरकार नी ता सानु कैसा वादा काता जो की पत्तर दी लकी रहते हैं। जड़ा फैसला, नीतीगत फैसला उसने लिया है, उस फैसले दे तहत उसनों किसे भी खुदकुशी आतम हत्या, जो किसे भी व्यक्तिपलनों किती जाना दी है, मेरिट्स उस केस दिया नूं डिसरेगार्ड करदे हुए जब कोई आत्महत्या करदा है कोई डिप्रेशन देपे चला जानदा है इस लई कोई अफिशेल, कोई अधिकारी, लाइबल नहीं हो सकदा इस चीज नूं आज समझन दी लोड़ा जेडे लोग पावुक होके इस तरी के दी गलामाता कर रहे ने उना नूं इस गलबात नूं नहीं करना चाहिदा लेट्स ब्रिंग आउट दे राइट परस्पेक्टिव हुन थोड़े जग्ये वदी है इस कटना दे भी छोया की सहाइक प्रोफेसर बल्विंदर कौर ने आतमात्या कर ली लाश हजे मिली नी सी, डेड़ बोडी मिली नी सी सूसाइड नोट ते जड़ा वाइस नोट सी उस दे बेस हुते उस दे वारल होंदी स्तिथी दे वेच पूरे दे पूरे पंजाब दा रोपड जिले दा महौल पागया, राजनिती सरगर्म होगी एच इस कलीर होगी कि इस महिला अध्यापक वलोंग खुदकुशी कीती गई है ते सूसाइड नोट दे वेच हरजोद मैं सिख्या मंतरी दा ना है लेकिन इस तो बात जो काम रोपड फुलस ने कीता या जो काम पंजाब सरकार ने कीता रादर दन इस मामले दे विच एक चंगी फेर इन्वेस्टिगेशन जिस दे विच उस दे परिवार दा पाक जानके सारे दे सारे तेरानू नाल रडाके लॉजिकल इस इन्वेस्टिगेशन दो कार दे उनने एक होर वाइस नोट जो की वारल हुए ऐसी उस दे बेस उते उस महिला ते उस दे पती ते उस दे सौरे दे खिलाफ डुमेस्टिक वाइलेंस के लिए जड़ा उत्पीडन दा केस ही ओ दर्ज कार लिया उन्हें केस दर्ज ही इस वास्ते कीता गया ताकि मंतरी हरजोत बेस नो बचाय जा सके उन्हें इस तिथी दे भी जदों की मेरिट ते फैक्ट्स बहुत क्लियर ने ग्याना सो अठविंजा सहाएक प्रोफेसरां दी परती प्रक्रियानू पंजाब अते हरैना हाई कोट ने खारज की तैराद कीता है सेटसाइड कीता है दुनिया दी कोई ताकसने पंजाब सरकार जब तक हाई कोट दे उस निर्देश नू साइड करनवाले ओडर नू रिवर्स नहीं करा जन्दे तब तक इना दी न्युक्तियां हो जी सरकार न्यूक्तियां कर भी देगी फिर अदालत दे बिच मुकदमा पहुँचेगा फिर अदालत ने होई 走了 सुना न है मैं हर्जोत बैंस दा कोई मुद्ध ही नहीं हैगा हर्जोत बैंस ने जिस तरीके देना लेस्ती थी नो हैंडल किता जो उना देक इंडिफरेंड जा आटिचूड रहे ना सहाएक प्रोफेसरा नो लेके ओस दियां में खबरा मिल दिया रही है ने लेकिन अधे जैपा ओपड़ पूलिस दी पूमिका दी गाल करिये तिया राधर देन कि यो सूसाइड नोट ते उज़ेड़े वाइस नोट इस महिला ने चढ़ड़े सी ओना दे उते प्राइम एफेसराई एक्चल हैंदे उना दी भी ते विरूदी ते राधर दे भी लेकिन ने नहीं किता गया उल्टा एस महिला यानि कि अपका जो की जिन दी लाश बाद दे बिच रिकवर हुई लाश दे रेकवरी तो पहला ही उस दे पती ते सौरे दे खिलाफ एक केस रिजिस्टर कारता गया उठपीड़न दा केस रिजिस्टर कारके तांकि एजुकेशन मिनिस्टर जीना कोल पूरा अमला हुएगा इस तरीके दे लोग होंगे सरकार जिदे कुल क्राइसिस मैनेजमेंट ली पूरी टीम बैठी है इना दी बेवकूफी दी कोई मिसाल ही नहीं हो सकथी कि इना ने उस महिला ते उस दे परिवार दे खिलाफी परचे रिजिस्टर कर ले मान से कुत पीडन दे केस दी लाइबिल्टी जड़ी है तुसी एक पार्टी तो शिफ्ट करके दूसरी पार्टी दे उत्ते करन दी कोशिश उस पर किती जदो कि थोनू तोड़े थोड़ जे भी कानूनी महर है गिने एडवोकेट जनल नमा तो उस ये पार्ट किता है एडवोकेट जनल दे विचे डेड़ सो दोस्वा वकील ना दी तो उसी फौज पर दी करके रखी हुई है कि थोड़ना दे विच्चो इक भी वकील थोनूए समझा जोगा नहीं सी कि ए सूसाइड नोट दे विच जड़ा ना हर्जोत मैंस दा लिख्या गया है उस दे उते अब करवाइ फ्यास दे नहीं बनादी क्योंकि ऊनना दे कोई नीतिकगत फैसला जोगी उन अपना फैसला नहीं सी जिस दे हुटे हाईकोट दे ओड़ना दी मोर लगी हुई होगे ओ जिड़ी पर्ति परकری भी जा सरकार दा एग्जुकेशन मिनिस्टर दे हुच को लेना इतनी सामबनी आई, उल्टा जेड़ा केस रिजिस्टर कर रहे ने, उसदा विरोध हो रहा है, विरोध ते राजनीती नो पर एक मिटली चाड़ दिये, लेकिन किये चीज समझ भी चान दिये कि जड़ी महिला एक सिउसाइड नोट देवी चाड़ा वड़ा कारण लिख रही है, उपने कारण तो दुखी होके सिउसाइड नोट करेगी ते पूरा ता पूरा जड़ा ठीक रहा है, उग सिख्या मंतरी ते सिर्फ एसवास दे पान देगी, ताकि राजनीतिक लाहा बाद देवी चकाली दलते कांगरस पार्टीयां बटो ओर दियें फिरन, बड़ी हरा इस वक्त भी बहुत लोका ने, सने साडे पंजाब मुख मंतरी जो कि जान देने उथे जाकर उना परिवार नोट देगा देने, चंगी गाला तो उसी परिवार नो इंदाद देती, तो उन्हों इंदाद देनी बढ़ दी है, लेकि जिमें उस खुद खुशी दे मामले, आ आदत या शहीदा दरजा देना चांदे हो तो जो तुसी ओना चीजा नो गलोरीफाई कर दे आ रहे हो तो आज प्रफेसर मलविंदर कौर जे खुदकुशी कर जांदे ने ओधे उते पोजिशन राजनीती कर दी है आज जे सत्ता तारी तर आम आदमी पार्टी दे जेडे बे मुख मलतरी जाके जो मांसे दिविच कर रहे सी ओगी करते पाई सीगे तो ज़िदो उसी खुदकुशी आनो आतम हत्या मानो जस्टिफाई करूंगे उन्हादे कारण जड़ा विव्यक्ति मारा जाना हो अपनी मांसे खलात डिप्रेशन तना उसे अपनी मजबूरियां हो स कि पार्थी फौज दे विच हर साल सैंकना दी गिंते दे विच फौजी खुदकुशी कर जांदेने बड़ा इशू तुसनों तो नो इस चीन में ड्रेस कर दी लोड है एक नौजवान दे करे पहुंचके तुसी एक करोडर रुपए दे दूंगे उस दी परिवार दी आर् आतम हत्या कर ली मजबूर होई जेडियां सरकारा ने साल दोहजार बाइदी विधान सभाच चोना दे विच अपना सियासी टीचा मित के नौकरियां नू रियोडियां वांग अपने आखिर दे कुछ महिन दे विच बंडण दी कोशिच कीती नौट डैट की नौकरियां द नहीं जिम्मेबार हो औरा खुदकुशियां जो की पविख दे विच होणियां ने पविख दे विच बलविंदर को और वरगियां नजाने किनियां ब्राइट टीचर नो तुसी हताश निराश करन दी का अधार शिला अपने इना सोड़े जड़े सियासी मुफाद होंदे जो की चोन यानि की इलेक्टोरल पॉलिटिक्स नो त्यान विच राखके फैसले नी शकल विच लए जान देने जिस दे विच ना ता तो नो अफसर सही गाइड कर देने नहीं तोड़े मंत्रियां दे विच जैनी दूर दरसीता होंदी है ताकि यो समझ सकन भी पविख दे दे विच आज़ता रियोडियां वांग तुसी नौकरियां वंडतियां सामियां वंडतियां लेकिन बाद दे विच अदालतां दे विच मुकदमे गिरन गिया उस तो बात जड़ी हताशा जड़ी परिशान नहीं नहीं पैता होएगी उस दा जिम्मेबार कौन होएगा पेपर लीख होंदे ने एक्थे तमाम के संदे कपले होंदे ने रोड़ा पैंदा मीडिया दे विच सरकार आप बोड़ियां होंदिया नहीं साने है पंजाब दी महजुदा पसरकार है तो जड़ों सिस्टम दा एह हाल है उस दे विच तुसी एक टीचर या एक अध्याप नो जड़ा खामयाजा पुगतना पैरे है ओ मारी गवर्निंस दा खामयाजा है जो कि यह तमाम सरकारा दे दोरा दे विच एको मेयार दा रहा है इंक्लूडिंग दे प्रेजेंट आमादी पार्टी गवर्मेंट अज बेशक आपां सरकार दी या हरजोत बैंज दी लाइब ने तो बात जड़ा उस महिला दे रिष्टेदारां दे उत्ते पति उस दे सौरे दे उत्ते मुकदमा दर्ज करके पला चाड़न दी या अपने उत्ते जड़ी तौमत लगी सी उसनो तोन ले एक होर नजायज परचा या केस रिजिस्टर करवाया आज उस दी पार्टियां दे अपने मुफाद होंते ने ओ अपने कीते होते गाल बात नहीं करना चांदे सरकारानों या मौके दे हाकमानों ही हमेशा दोशी मानना चांदे ने अपने अपने गलतियां ने अपने इस रिपोर्ट दे बिचे उसनो भी पॉइंट आउट करना दी कोशिश किती है कोई कॉमेंट फीडबैक टिपनी है आप शोर थोड़े बहुत होंगे बहुत से लोग क्योंकि एगरी नहीं करने मेरे इना विचारा दे नाल तुसी जरू लिखो, खुल के लिखो, शब्दा दी मर्यादा तो थोड़े त्यान रखो, बहुत बहुत आनवाद इस रिपोर्ट दो वेखन लिखो, रिपोर्ट लाके चेती हुंदिया मुलाकात।